Hello everyone, welcome to the mains 360 degree series. दोस्तों, इस सीरीज के अंदर हम मेंस के लिए स्पेसिफिक टॉपिक्स को कवर करते हैं। आज Geography का सेशन है जिसमें हम थ्योरीज इन Geography के बारे में बात करेंगे। जैसा कि आपको पता है 360 डिग्री मतलब थ्योरीज के बारे में बात करेंगे, तो जो भी इंपॉर्टेंट थ्योरीज हैं Geography के अंदर उनको डिस्कस करेंगे, उनसे रिलेटेड क्वेश्चंस को डिस्कस करेंगे, आंसर्स को डिस्कस करेंगे और फिर मैं आपको असाइनमेंट भी दूंगा और आपको उसको करने का और चेक करने का तरीका भी बताऊंगा। तो चलिए डिस्कशन को स्टार्ट करते हैं, अपनी डिस्कशन को आगे बढ़ाते हैं। सबसे पहले सबसे इंपॉर्टेंट थ्योरी आती है प्लेट टेक्टोनिक थ्योरी। इसकी अगर थोड़ी सी बैकग्राउंड में बता दूं आपको तो प्लेट टेक्टोनिक थ्योरी से पहले भी हमारे पास थ्योरीज आई थी जो कि लैंडफॉर्म डेवलपमेंट के बारे में, अर्थ के क्रस्ट की डेवलपमेंट के बारे में बात करती थी, लेकिन वो हमारे पास थ्योरीज प्रॉपर नहीं थी, उनके एविडेंसेस प्रॉपर नहीं थे, कहीं ना कहीं वो लैक करती थी, इसलिए वो थ्योरीज फेल हो गई। फॉर एग्जाम्पल अगर मैं बात करूं तो कॉन्टिनेंटल ड्रिफ्ट थ्योरी आई थी, फिर आपकी सी फ्लोर स्प्रेडिंग थ्योरी आती है, कन्वेक्शन करंट थ्योरी आती है और फाइनली मेरे पास प्लेट टेक्टोनिक थ्योरी देखने को मिल जाती है। प्रॉब्लम ये हुआ था कि जब अगर मैं कॉन्टिनेंटल ड्रिफ्ट थ्योरी की बात करता हूं तो कॉन्टिनेंटल ड्रिफ्ट थ्योरी में एविडेंसेस तो प्रॉपर थे कि continent were single land mass and they got separated, but this theory was unable to explain the forces responsible और ये थ्योरी फेल हो जाती है। फिर मेरे पास आता है आपका convection current theory. Convection current theory as such कोई थ्योरी Geography के लिए नहीं थी। इस थ्योरी का सिर्फ एक ही टारगेट था कि हमें फोर्सेस बताने हैं। उन्होंने बताया कि हीट ट्रांसफर होता है और हीट ट्रांसफर के अलग-अलग मोड होते हैं, कंडक्शन, कन्वेक्शन, रेडिएशन, जिसमें से कन्वेक्शन एक बेस्ट मोड है। जब लिक्विड आता है तो लिक्विड से कन्वेक्शन हुआ और आपका ये फोर्स आ गया जिससे प्लेट टेक्टोनिक मूवमेंट हुआ। Then it comes to the ocean या सी फ्लोर स्प्रेडिंग थ्योरी, ठीक, ओशियन या सी फ्लोर स्प्रेडिंग थ्योरी, जिस थ्योरी ने ये बताया कि कन्वेक्शन सबसे ज्यादा ओशन पे होता है, ओशन पे कन्वेक्शन की वजह से एक्सपेंशन होगा और मूवमेंट देखने को मिलेगा। But this theory was only focusing upon ocean surface, but you know landforms तो आपके कॉन्टिनेंट पे भी होते हैं। एंड फाइनली मेरे पास थ्योरी आती है प्लेट टेक्टोनिक थ्योरी, जो सब कुछ एक्सप्लेन करती है ब्रीफली। बट उससे पहले आपको ये अंडरस्टैंड करना पड़ेगा कि प्लेट्स आखिर बने कैसे थे। देखिए, बहुत सिंपल सा एस्पेक्ट है कि जब आपके अर्थ सरफेस की हम बात करते हैं तो अर्थ सरफेस पे डिफरेंट प्लेसेस पे कन्वेक्शन देखने को मिलता है, जिससे लावा आउटब्रस्ट होता है। जब लावा आउटब्रस्ट होता है तो ये डिफरेंट डिफरेंट पीसेस के अंदर ब्रेकडाउन हो जाते हैं और इसी से आपकी क्या बनती हैं, प्लेट्स बनती हैं। कुछ मेजर प्लेट्स होती हैं, कुछ माइनर प्लेट। तो you can observe right here कि आपके पास में North America, South America, Africa, आपके जो इंडो ऑस्ट्रेलिया प्लेट है, यूरेशियन प्लेट है, पैसिफिक प्लेट है, ये मेजर प्लेट है। इसके अलावा माइनर प्लेट में जैसे नाजका प्लेट है, कोकोस प्लेट है, कैरिबियन प्लेट है, अरेबियन प्लेट है, सोमालियन प्लेट है, फिलिपाइन प्लेट है, ये माइनर प्लेट के तौर पर देखी जाती है। लेकिन ये प्लेट एक दूसरे से इंटरेक्ट करती है। इंटरेक्शन की अगर मैं बात करता हूं तो प्लेट्स की अलग-अलग इंटरेक्शन होती हैं। One can be the divergent boundary of the plates, There can be the divergent boundary of the plates when the plates are moving away from each other. There can be the convergent boundary of the plates when the plates are moving towards each other. और तीसरा प्रोसेस होता है ट्रांसफॉर्म का, जिसमें प्लेट्स एक दूसरे के स्लाइड पास करती हैं। अब यहाँ पे मैं आपको मेंशन करना चाहूंगा कि देखिए प्लेट जब एक दूसरे के दूर जाती हैं तो इसको हम कंस्ट्रक्टिव प्लेट बाउंड्री बोलते हैं। वाई कंस्ट्रक्टिव? क्योंकि सर लावा इरप्ट होता है, लावा सरफेस पे आके डिपॉजिट होता है और नया लैंडमास बनता है जिसको कि कंस्ट्रक्टिव प्लेट बाउंड्री बोल सकते हैं। जब आपकी प्लेट एक दूसरे के पास आती है तो क्योंकि हैवियर प्लेट सबडक्ट हो जाती है, सबडक्शन की वजह से आपकी ये प्लेट जो है वो धीरे-धीरे खत्म होती चली जाती है। इसको डिस्ट्रक्टिव प्लेट बाउंड्री बोलते हैं क्योंकि ये प्लेट डिस्ट्रॉय होती है। And then it comes to the third part, जिसके अंदर की प्लेट एक दूसरे से स्लाइड पास करती हैं और जब स्लाइड पास ही कर रही होती हैं तो फिर मेरे पास ट्रांसफॉर्मेशन देखने को मिलता है, transform boundary will be found. तो convergent, divergent and transform boundaries are there. अब इस पे कुछ क्वेश्चंस पूछे गए हैं जिन क्वेश्चंस के बारे में मैं आपके साथ बात करना चाहता हूं। पहला क्वेश्चन जो है वो पूछा गया था ब्रीफली, ठीक है, briefly mention the alignment of the major mountain ranges of the world and explain their impact on the local weather condition with examples. ठीक है, आपसे पूछा गया क्वेश्चन के अंदर कि आपको ब्रीफली मेंशन करना है किसके बारे में, आपके major mountain ranges of the world के बारे में और उनके लोकल वेदर इंपैक्ट। मैं लोकल वेदर को ये नहीं बोलता कि ये प्लेट टेक्टोनिक है, लेकिन जो मेजर माउंटेन्स हैं वो आपको पता है कहाँ मिलते हैं, जहां जहां आपकी प्लेट बाउंड्रीज वर्ल्ड मैप पे देखने को मिलेंगी वहां वहां आपको मेजर माउंटेन रेंजेस भी देखने को मिलते हैं, जिनको आप इजीली एक्सप्लेन कर सकते हो। एक और क्वेश्चन पूछा गया था, discuss the geophysical characteristics of circum Pacific zone. ऐसे ही एक क्वेश्चन आया था, define the mantle plumes and explain the role of plate tectonic. इस क्वेश्चन को हम लिखने की कोशिश करते हैं, समझने की कोशिश करते हैं कि क्वेश्चन की रिक्वायरमेंट क्या थी, क्या-क्या हम मेंशन कर सकते हैं, क्या-क्या हम लिख सकते हैं और क्या अदर ऑप्शन है मेरे पास। क्योंकि आपको ये पहले दो क्वेश्चन जो मैंने बताए वो आपके लिए असाइनमेंट है, वो आपको करने हैं, और ये क्वेश्चन तीसरा हम लिख रहे हैं यहाँ पे, लाइव लिखेंगे, देखते हैं। देखिए क्वेश्चन था define mantle plumes and explain its role in plate tectonic theory. ठीक है, प्लेट टेक्टोनिक्स के अंदर इसका क्या रोल है। तो आपने ये अंडरलाइन करना है पहले कि आपके कीवर्ड्स क्या हैं क्वेश्चन में। तो कीवर्ड्स देखेंगे अगर, तो one is the mantle plume is the keyword, ये आपके पास देखने को मिल रहा है। दूसरा कीवर्ड आपके पास में जो है वो है आपका कि प्लेट टेक्टोनिक थ्योरी के बारे में, प्लेट टेक्टोनिक्स के बारे में बात की गई है। देखो इंपॉर्टेंट ये है कि जब आपके क्वेश्चन के दो पार्ट हैं तो पहली चीज तो आपको दो पार्ट के अंदर अपने क्वेश्चन को लिखना ही लिखना है। This is the basic guidance जो आपको पता भी है। लेकिन सबसे पहले हम कोई जो वर्ड है आपका मेंटल प्लूम जैसे लिखा हुआ, तो हम इसको पहले थोड़ा सा एक्सप्लेन करेंगे, इंट्रोडक्शन के अंदर बताएंगे कि मेंटल प्लूम आखिर होता क्या है। तो हमने लिखा यहाँ पे कि mantle plume is an upwelling of abnormally hot rock within the earth's mantle. ठीक है, अबनॉर्मली जो हॉट रॉक्स हैं विद इन द मेंटल वो क्या करती हैं, वो राइज करती हैं, वो अपवेल करती हैं, उसी को हम मेंटल प्लूम कहते हैं। Mantle plumes are thought to be the source of volcanic activity that is not associated with the plate boundaries, right? Mantle plumes की अगर हम बात करेंगे तो it is not associated with the plate boundaries only, but यहाँ पे volcanic activity का एक important source जो है वो देखने को डेफिनेटली मिल जाता है। अब जैसे ही प्लूम आपकी सरफेस पे पहुंचती है तो लिथोस्फीयर को मेल्ट डाउन करती हैं और फिर सरफेस के ऊपर आके डिपॉजिट हो जाती हैं। जब तक वो mantle plume inside the surface था हम उसको मैग्मा बोलते हैं, और जैसे ही वो सरफेस के ऊपर आ जाता तो we will call it lava. ठीक है, ये दो वर्ड है इंपॉर्टेंट। अब एक और इंपॉर्टेंट चीज समझो पहले आप, मैंने आपको बताया कि ये इंफॉर्मेशन हम दे सकते हैं, इसका मतलब ये नहीं है कि आप ये पूरी की पूरी इंफॉर्मेशन इंट्रोडक्शन में लिखोगे। तो इंट्रोडक्शन आइडियली आपका दो लाइन का ही हो, ज्यादा बेहतरीन होता है। तो इसमें से मैंने आपको एक ब्रॉड सेंस दिया, इसमें से आपको जो लगे जिसपे आप कंफर्टेबल हो कि sir this much of the information I can learn और मेरे को याद रहेगी और मैं अच्छे से कंफर्टेबली रिप्रेजेंट कर सकता हूं, वो आप वहां पे रिप्रेजेंट कर सकते हो, राइट। अब इसके बाद में क्या लिखोगे आप, आपसे पूछा गया था कि प्लेट टेक्टोनिक्स में मेंटल प्लूम्स का क्या रोल है, that was the question. Plate tectonics में मेंटल प्लूम का क्या रोल है, ये आपसे क्वेश्चन पूछा गया। तो आप यहाँ पे लिखोगे रोल इन प्लेट टेक्टोनिक्स। अब कुछ पॉइंट्स आपको मेंशन करने पड़ेंगे और बेटर होगा कि आप हेडिंग्स दें, सब हेडिंग्स दें, ताकि एग्जामिनर को इजीली विजिबल हो कि आप इस क्वेश्चन के अंदर इस एसेंस के बारे में ये पर्टिकुलर चीज कहना चाहते हैं। ठीक, जैसे कि रोल इन प्लेट टेक्टोनिक्स जब हम बात करते हैं तो सबसे पहला रोल एक हमने देख लिया यहाँ पे, हॉटस्पॉट एंड वोल्केनिज्म। ठीक है, this is one of the role, hotspot and volcanism is the role. Hotspot and volcanism में अगर मैं बात करता हूं तो mantle plumes are believed to be responsible for the formation of hotspot. Hotspot की फॉर्मेशन के लिए मेंटल प्लूम्स जो है वो रिस्पॉन्सिबल हैं। भाई हॉटस्पॉट क्या होते हैं? जहां पे सर लगातार वॉल्केनिक एक्टिविटी चलती है, जहां पे लगातार लंबे टाइम तक वॉल्केनिक एक्टिविटी चलती है वो हॉटस्पॉट कहलाते हैं। तो यहाँ पे मुझे पता लगता है कि इंटेंस वॉल्केनिक एक्टिविटी के लिए ये हॉटस्पॉट अकाउंटेबल है। हॉटस्पॉट की फॉर्मेशन मेंटल प्लूम से ही होती है। तो ये हॉटस्पॉट जो क्रिएट होते हैं उन्हीं से हमारे पास क्या होता है, फिर लगातार डिपोजिशन चलता जाएगा और फिर हमारे आइलैंड बन जाते हैं जिनको हम बोलते हैं हवाईयन आइलैंड। ठीक है, इससे हमारे पास आइलैंड बन जाते हैं और उन आइलैंड को हम क्या बोलते हैं, Hawaiian island. We will call it the Hawaiian island. ठीक है, इंपॉर्टेंट क्या है आपका दूसरा point, rifting and the plate movement. भाई आपको भी पता है कि plates are not fixed, plate are movable. Like Indian plate की अगर मैं बात करूं तो around 150 million years ago Indian plate यहां नहीं थी, पर इंडियन प्लेट मूव करती गई करती गई, around 70 million years ago Indian plate Eurasian plate से टकराई and it led to the formation of Himalayas.
तो इसमें आपको अभी हिमालयाज की फॉर्मेशन के बारे में हम बात नहीं कर रहे हैं, हम सबसे पहले बात कर रहे हैं किसके बारे में, आपके प्लेट मूवमेंट के बारे में। तो प्लेट मूवमेंट हुआ कैसे कि जैसे जैसे कन्वेक्शन करंट की अपवेलिंग हुई है वैसे वैसे ही डाइवर्जेंट फोर्स लगा है। डाइवर्जेंट फोर्स लगने की वजह से प्लेट्स जो है एक दूसरे से काफी दूर मूव करना स्टार्ट कर गई। तो यहाँ पे हम देखेंगे plate movement, the heat and the buoyancy of the mantle plume can cause the lithosphere to basically move away, weaken the portion, और फिर वो धीरे धीरे क्या हो जाएगा आपकी मेंटल, जैसे जैसे मेंटल प्लूम जैसे जैसे आउटब्रस्ट होते रहेंगे वैसे वैसे आपकी प्लेट जो है वो मूव करती रहेगी। इसी की वजह से आपका कॉन्टिनेंट ब्रेकडाउन होते हैं। प्लेट टेक्टोनिक प्रोसेस जो है यहीं से इन्वॉल्व होता है, क्योंकि देखो मैंने अभी बताया आपको कि तीन टाइप के मूवमेंट होते हैं सर, डाइवर्जेंट, कन्वर्जेंट और ट्रांसफॉर्म। बट उस मूवमेंट के लिए फोर्स कहाँ से आया? वो फोर्स ही तो मेंटल प्लूम था, वही तो कन्वेक्शन करंट थ्योरी थी। तो basically that is the agenda, mantle plume इसी के लिए अकाउंटेबल है। फिर आपको ये बताना है सुपर कॉन्टिनेंट का ब्रेकअप। मैंने बोला कि Indian plate was moving, पर सर इंडियन प्लेट आई कहाँ से? पहले तो एक ही कॉन्टिनेंट था जिसका नाम क्या था आपका, पेंजिया। वो पेंजिया जो है वो टूटा ही कैसे? कैसे North America, South America, Africa, Europe ये आखिरकार बने तो बने कैसे? How the Pangaea got broken down, कैसे वो पेंजिया जो है वो टूट गया था? तो सुपर कॉन्टिनेंट ब्रेकअप ये भी एक इंपॉर्टेंट सवाल आ जाता है। तो mantle plumes have also been implicable to the breaking of the super continent. Super continent के टूटने का जो वजह थी वो भी आपके मेंटल प्लूम से अकाउंटेबल है। और अगर वो नहीं टूटते तो पेंजिया से लॉरेंशिया गोंडवाना नहीं बनते, टेथिस सी नहीं बनता, और फिर अदर फॉर्मेशन हमें यहाँ पे नजर नहीं आती। फिर हमारे पास आता है क्रस्टल अपलिफ्टमेंट। देखो जो आपके मेंटल प्लूम्स हैं वो आपके राइज करते हैं और लिथोस्फीयर को अप्रोच करते हैं। जैसा मैंने बताया कि सर जब भी प्लेट में डाइवर्जेंट बाउंड्री होती है तो जैसे ही मेंटल प्लूम सरफेस पे आएँगे तो डेफिनेटली लावा डिपॉजिट होगा और सरफेस एक्सपेंड होगा, इसलिए इसको कंस्ट्रक्टिव प्लेट बाउंड्री बोलते हैं। We will call it constructive plate boundary. So you need to focus upon this constructive plate boundary कि ये कंस्ट्रक्टिव प्लेट बाउंड्री बोली क्यों गई है, क्योंकि यहाँ पे लावा आउटब्रस्ट हो रहा है, कंस्ट्रक्शन जो है यहाँ पे नजर आ रही है। तो लार्ज प्लेटूज आपके जैसे Deccan plateau, Eurasian plateau, Iberian plateau, ये सारे प्लेटूज बने हुए हैं, ये कैसे बने हैं? They got formed obviously by the crustal upliftment. जब आपका अपलिफ्टमेंट हुआ है क्रस्ट का तभी बने हो, लेकिन वो क्रस्टल अपलिफ्टमेंट हुआ कैसे? वो मेंटल प्लूम्स के थ्रू हुआ है। फिर हम बात कर सकते हैं intra plate volcanism. Many more time you will see कि ठीक है प्लेट बाउंड्री पे तो कहीं ना कहीं वॉल्केनिक इरप्शन हो रहा है, fine, what about intra plate? किसी प्लेट के मिडल में ही वॉल्केनिक इरप्शन होना स्टार्ट हो जाता है, हाउ इट इज हैपनिंग? किसी प्लेट के मिडल में ही वॉल्केनिक इरप्शन कैसे हो सकता है? How it can be possible? वो पॉसिबल हो सकता है जब आपका कन्वेक्शन करंट स्ट्रॉन्ग हो, जब mantle plumes are ready to reach over to the surface, then only it is possible कि आपका क्या होगा, मेंटल प्लूम की फॉर्मेशन से आपकी प्लेट्स जो हैं वो इंट्रा प्लेट वॉल्केनिज्म को डिफाइन कर सकते हैं। अदरवाइज वी कैन डिफाइन, ठीक है बाउंड्री पे तो ठीक है, लेकिन अदरवाइज कैसे डिफाइन करेंगे, नॉट पॉसिबल। फिर आता है ओशियन बेसिन फॉर्मेशन।
अगर आपको मैं बताऊं तो लगभग अर्थ का 71% सरफेस एरिया ओशियन फ्लोर है। अब वो ओशियन फ्लोर बना कैसे? ऑब्वियसली आपके सीमा से बना हुआ है, हैवी मटेरियल से बना हुआ है, लावा लगातार आउटब्रस्ट हो गया, सरफेस पे डिपॉजिट हुआ, एक्सपेंड हुआ, उसी से आपकी फॉर्मेशन हुई है। तो ये जो आपकी फॉर्मेशन है, ओशियन बेसिन की फॉर्मेशन है, ये ओशियन बेसिन की फॉर्मेशन भी आपके मेंटल प्लूम से ही हुई है। तो ये शॉर्ट ऑफ आपके क्या है, सात से आठ पॉइंट आप मेंशन कर सकते हो, इससे आपका क्वेश्चन जो सफिशिएंट हो जाएगा। दूसरी इंपॉर्टेंट चीज, मैंने ऐसे बहुत सारे अब आपके साथ छोटे-छोटे डायग्राम्स बनाए हैं। तो ये जो छोटे डायग्राम्स बनाए हैं, आप कोशिश किया करो कि जैसे ये पॉइंट आप लिख रहे हो या ये पॉइंट आपने लिखा, यहाँ डायग्राम बनाना है, तो आप इस डायग्राम को यहाँ पे छोटा सा डायग्राम को मेंशन कर सकते हो। क्योंकि Geography में जो आपके मैप्स बनाने हैं या डायग्राम्स मेंशन करने हैं, देखो वो हमेशा ही आपको अच्छे मार्क्स फेच करके देते हैं। दूसरी इंपॉर्टेंट चीज़ ये है कि Geography ही नहीं, आप किसी अदर एग्जाम, अदर पेपर को भी ट्राई करोगे तो आपको कुछ शॉर्ट ऑफ अपना फ्लो चार्ट बनाना, डायग्राम्स बनाना, पाई चार्ट बनाना, वो काफ़ी इंफॉर्मेटिव भी होता है, लुक्रेटिव भी होता है और आपके काफ़ी ज़्यादा मार्क्स जो है वहाँ पे बढ़ भी जाते हैं। तो that you need to try, ठीक है। ऐसे ही थ्योरीज के अंदर हमारे पास पॉपुलेशन थ्योरीज आती हैं। देखिए आजकल यूपीएससी का जो फोकस है वो अप्लाइड टाइप के टॉपिक्स पे ज़्यादा हो गया है। अप्लाइड टाइप बोले तो जैसे इंडिया के अंदर कुछ स्पेसिफिक प्रॉब्लम्स जो हैं उनके सोल्यूशन ओरिएंटेड क्वेश्चंस ज़्यादा पूछे जाते हैं। जैसे मैं एग्जांपल देता हूं आपको कि बहुत बार क्वेश्चन पूछा जाता है कि सर क्लाइमेट चेंज से और पॉपुलेशन की इंक्रीमेंट से क्या कोरिलेशन है, क्लाइमेट चेंज या डिफॉरेस्टेशन से क्या कोरिलेशन है। तो मतलब अभी आपको क्या करना होता है, अपने सिलेबस को सिर्फ ये नहीं करना होता कि ये सिलेबस में सारी चीजें मैं सारी पढ़ूंगा। You need to strategize it, you need to understand what UPSC is asking to you. If UPSC is asking you about the current issues, current problem, and obviously they are hopping it from the uh, current civil services aspirant and the people who are going to be the civil servant, the youngsters one, so they are going to deal with the present problems. If they are need to deal with the present problem, they need to understand it wisely. So population theory by this aspect becomes very, very important because one of the important problem that is there in India is increase in the population. कि किस level से population हमारी grow कर रही है, that's a difficult situation that we need to tackle for. तो वो हमें tackle करनी है, ideally हमें उसके बारे में बात करना। तो let's talk about the population theories. देखिए population theories की जब बात आती है तो there are three population theories which are important one and which are relevant for your exam. One is the Malthus theory, another is the Marx theory and another is the demographic transition theory. तीन theories हैं। माल्थ्यूस थ्योरी क्या कहती है? माल्थ्यूस की आर्ग्यूमेंट बहुत ही सिंपल थी। उन्होंने बोला था कि देखिए if we will correlate और we will just try to assign or we will just try to interrelate the available resources and the population. Then we get to know कि the resources are just increasing with the arithmetic progression. ठीक है, the resources are increasing via arithmetic progression. Arithmetic progression मतलब resources arithmetic progression से बढ़ते हैं, मतलब आज वन रिसोर्स है, कल टू होगा, फिर थ्री होगा, फिर फोर होगा, फिर फाइव होगा, सिक्स होगा एंड सो ऑन, रिसोर्सेज चलते चले जाएंगे। But when it comes to the human population, तो माल्थ्यूस सेड कि it is increasing by geometric progression. मतलब if population is 1 today, it will become 2, then 4, then 8 and then 16 and so on, multiply, it will multiply. And one day we will reach to a condition, one day we will reach to the situation where there will be the scarcity of resources, where there will be the scarcity of resources. So that was the theory of Malthus. Now another theory was Marx theory. Marx ने बोला था कि जो थ्योरी है पॉपुलेशन की वो कैपिटलिज्म से एसोसिएटेड है। हाउ? उसने बोला कि let us say, let us assume there is a labour class family, let us understand it in such a way. They have two children and per children can earn 500 rupees while labor work, their family income will become 1000. If they will be having four children, so 5000 multiplied by 4 will become 2000, their family income will be increasing. And by this process, the poor people, the labor class, try to increase its population. But unfortunately, the capitalist, they reduce the labor rate. If they will produce 6 children, the capitalist will reduce the labor rate by 300 and they will end up with 1800 rupees only. Now by this process, by this process, the labor class will try to increase more number of children. This data will be then dropping down and so on and so on. इस वजह से पॉपुलेशन ज़्यादा हो जाती है, ऐसा कहना था मार्क्स का। हालांकि ये थ्योरी को मैं सपोर्ट नहीं करता बिकॉज यहाँ पे लेबर रूल्स भी होते हैं, कुछ ह्यूमन राइट्स भी होते हैं, और इतनी बड़ी भाई ऑब्वियसली ये जो लेबर वर्क हो रहा है, जो भी बच्चे पैदा हुए हैं वो दो, दस से पंद्रह साल के बाद ही काम करेंगे, मिनिमम दस साल तो लगेंगे ही लगेंगे, पंद्रह साल के बाद ही वो काम कर पाएंगे जिनको भी फाइव हंड्रेड रुपीज़ मिल पाए। तो एक लेबर क्लास पर्सन पंद्रह साल के बाद का फ्यूचर सोच पाए वो बहुत कॉम्प्लिकेटेड होता है। Genuinely it's a wrong theory. But एक थ्योरी आती है जो बहुत ही परफेक्ट है, जिसका नाम है डेमोग्राफिक ट्रांजिशन थ्योरी। ये क्या कहती है? डेमोग्राफिक ट्रांजिशन थ्योरी का कहना था कि देखिए एक नेशन के अंदर एक सर्टेन स्टेजेस डिफाइन होती है, चार स्टेजेस होती हैं किसी नेशन के अंदर। क्या क्या स्टेजेस होती हैं? बोले कि देखो stage one, stage two, stage three, stage four, और इससे सभी नेशन निकलते हैं। क्या होता है स्टेज वन के अंदर मैं बताता हूँ आपको। ये होती है pre transition stage. Stage one is the pre transition stage. What used to happen in this stage, actually क्या होता है इस स्टेज के अंदर? तो यहाँ पे हाई बर्थ रेट होता है और आपकी हाई ही डेथ रेट भी होता है। ठीक है, यहाँ इंपॉर्टेंट ये है कि there is a high birth rate and there is a high death rate.
Death rate is high, birth rate is high, ठीक है। देन इससे क्या होगा आपका, भाई ऑब्वियस सी बात है लोग ज्यादा पैदा हो रहे हैं और लोग ज्यादा मर भी रहे हैं, तो पॉपुलेशन क्या रहेगी, ऑलमोस्ट कंट्रोल में रहेगी। फिर दो दूसरी स्टेज आती है जिसको बोलते हैं अर्ली ट्रांजिशन। इसमें क्या होगा, during early transition stage the death rate begins to fall, मतलब बर्थ रेट बिकम्स हाई, ठीक है, birth rate becomes high, death rate try to fall down, ठीक है, बर्थ रेट हाई हो जाता है और डेथ रेट फॉल डाउन करने की कोशिश करता है, ठीक है, डेथ रेट जो है वो फॉल डाउन होता है, बर्थ रेट जो है वो हाई हो जाता है। ये सेकंड स्टेज होती है। अब देखो इसके केस में क्या होगा, birth is more, death is less, you don't think so it's a population blast condition, तो there will be population blast, यहाँ पॉपुलेशन ब्लास्ट होगा। नेक्स्ट स्टेज आती है जिसको बोलते हैं लेट ट्रांजिशन, जिसमें क्या होता है, birth rate starts declining, death rate वो भी डिक्लाइन हो रहा था, तो बर्थ रेट वो डिक्लाइन कर रहा है, डेथ रेट है वो भी डिक्लाइन कर रहा है, तो यहाँ पे धीरे धीरे पॉपुलेशन जो है वो इंक्रीजमेंट रेट वो कम हो जाएगा। एंड फाइनली मेरे पास एक आती है पोस्ट ट्रांजिशन स्टेज, जिसमें low birth rate and low death rate देखने को मिलेगा, और ये स्टेज फाइनली पहुँच जाती है हर एक नेशन में। तो इनका कहना था कि देखो हर एक नेशन जैसे जैसे डेवलपमेंट करता है वैसे वैसे हम उसी लाइन के ऊपर चलते चले जाते हैं और हमारी एस्टेब्लिशमेंट उसी लेवल पे हो जाती है। बर्थ रेट, डेथ रेट, ये these all are defined in that accordance, उसी प्रोसेस से ये सब डिफाइन होता है। फाइन, सिंपल, ओके। इसके लिए क्वेश्चन पूछा गया जो मैं आपसे पूछना भी चाहता हूँ। देखो क्वेश्चन क्या था, देखो कई बार भी क्या होता है क्वेश्चन रिपीट भी होते हैं, तो you need to understand them thoroughly, उनके आंसर्स को अंडरस्टैंड करना है और इवन आपके अपने आंसर भी लिखने हैं, लिखने हैं और चेक भी करवाने हैं, मार्क्स भी देखने कितने आ रहे हैं और फिर से इंप्रूवमेंट करना है। कैसे करना है बताऊँगा लास्ट में। लेकिन क्या है यहाँ पे, there are considerable demographic similarities between West Europe nations and Japan, explain. ठीक है, क्वेश्चन बड़ा अलग था। क्या अलग है क्वेश्चन में? क्वेश्चन ने सीधा आपको ये बम्प नहीं कर दिया, सीधा आपको थ्रो नहीं कर दिया कि पॉपुलेशन थ्योरीज बताओ। No, question is asking you there are considerable demographic similarities, there are considerable demographic similarities between the Western European nations and Japan. Explain करना है आपको, ठीक है। तो yes, let's try and understand it, ठीक है। तो हम इसको अंडरस्टैंड, सॉरी ये पहले वाले पार्ट आ गया है, तो let, let, let me remove it for you, ठीक है, हम इसको हटा देते हैं, राइट, हाँ यहां से भी हटा देते हैं इसको। हम्म, yes, so what it want to ask, it want to ask कि जापान के बीच में और जो यूरोपियन कंट्रीज हैं उनके बीच में सिमिलैरिटीज देखने को मिलती है। What kind of similarities, what sort of similarities we do have over the area, देखते हैं। तो देखो अगर मैं वेस्टर्न यूरोप की बात करूं और जापान की बात करूं तो सिग्निफिकेंट, यस, ओवरलैप है, ठीक है, सिग्निफिकेंट ओवरलैप है। एक ही पार्ट है आपके क्वेश्चन का, उसमें कोई अदर पार्ट देखने को नहीं मिल रहा है। तो हम यहीं से स्टार्ट कर सकते हैं क्वेश्चन को कि या तो हम बोले कि हाँ ओवरलैप है, या हो सकता है मेरा माइंडसेट ये कहता है कि सर ओवरलैप नहीं है, तो मैं मना भी कर सकता हूँ। इट्स नॉट द केस कि हमेशा मैं यही कहूँगा कि है यस ओवरलैप है, जो क्वेश्चन ने बोला उसी को मानूं, मैं एडमिट करूँ, जरूरी नहीं। तो चलिए डेमोग्राफिक सिमिलरिटीज पे बात करेंगे तो वेस्टर्न यूरोपियन और जापान के बीच में एक डेमोग्राफिक सिमिलरिटी देखने को मिलती है। एनालाइज करना है हमें, कैसे कैसे एनालाइज करेंगे? We will analyse through ageing population, low fertility rate, urbanisation, economic challenges related to demographic challenges, और ये हमें ऐसे पॉइंट्स में देखने को मिलेंगे। सबसे पहली सिमिलरिटी हमारे पास आती है एजिंग पॉपुलेशन। देखिए, आप चाहे वेस्टर्न यूरोपियन कंट्रीज की बात करो और चाहे आप जापान की बात करो, तो हमें ये पता लगता है कि दोनों ही केस में हमारे पास एजिंग पॉपुलेशन। तो Japan one of the world's most rapidly aging society, significant portion of its population is being elderly, elder population significant है। और यही मीडियन एज जो है वो आपके यूरोपियन कंट्रीज के अंदर भी हाई है, 65 प्लस मीडियन एज देखने को मिल रही है। तो yes that's a critical situation, ये एक सिमिलरिटी हो गई है। दूसरा तो, और यही वेस्टर्न यूरोप के अंदर भी देखने को मिलता है, लाइफ एक्सपेक्टेशन जो है वो ग्रो हो रही है, हेल्थ फैसिलिटीज बढ़ रही हैं। जैसे ग्रीस जैसी कंट्री जो है वो यूरोपियन यूनियन की ऐसी कंट्री थी जिनके अंदर तो most of the people are dependent. Dependent dependent मतलब they are either taking benefit from the government और they are dependent on their childrens upbringings जो है हो रही है बच्चों की, उनके ऊपर ही डिपेंडेंट है, वही अब सब कुछ करेंगे। तो मतलब ये हुआ कि यूरोपियन कंट्रीज यस एज्ड हैं, जापान के अंदर भी एज लगातार बढ़ती जा रही है। दूसरा, low fertility rates. Japan is one of the lowest fertility rate in the world, ठीक है ना, और well below the replacement. Replacement rate होता है 2.1। इसका मतलब क्या है? मतलब कि अगर दो भाई कपल हैं, दो हैं, दो तो 2.1 का रिप्लेसमेंट रेट होता है, लेकिन जापान के अंदर चिल्ड्रंस पर वुमेन 2.1 नहीं है, ठीक है, इट्स द लो फर्टिलिटी. अब लो फर्टिलिटी अगर होगी, रिप्लेसमेंट रेट ही नहीं होगा, तो नेचुरल सी बात है पॉपुलेशन श्रिंक करेगी। When it come to the western European countries, तो यहाँ पे भी फर्टिलिटी रेट जो है बहुत कम है, जैसे इटली है, स्पेन है, इनके अंदर लोवेस्ट फर्टिलिटी रेट देखने को मिलता है। देखो इंपॉर्टेंट चीज ये है कि जो ये एग्जाम्पल्स है ना, जैसे मैंने पहले वाले में ग्रीस का एग्जाम्पल दिया आपको यूरोपियन कंट्रीज में, यहाँ पे मैंने इटली और स्पेन का एग्जाम्पल दिया। एग्जाम्पल्स आर वेरी रिलेवेंट, ठीक है ना, they are very very important even, क्योंकि बिना एग्जाम्पल्स के अगर आप वैसे ही लिखते रहोगे तो इट डजेंट लुक्स जेन्युइन। आपकी आर्ग्यूमेंट जो है ऑलमोस्ट हाफ वे डन ही होती है, प्रॉपर आर्ग्यूमेंट नहीं होती है। तो it's better you should place some of the examples to make your points worth it. तो एक कंपैरिजन हुआ एजिंग पॉपुलेशन का, दूसरा कंपैरिजन हुआ लो फर्टिलिटी का, तीसरा कंपैरिजन हम करते हैं अर्बनाइजेशन पॉपुलेशन डेंसिटी। जापान जो है वो हाईली अर्बनाइज स्टेट है, जिसमें सिग्निफिकेंट पोर्शन जो है वो लार्ज मेट्रोपॉलिटन सिटीज के अंदर ही रहा है। टोक्यो है, ओसाका है, नागोया है, ये सब सिटीज हैं। अब वेस्टर्न यूरोपियन कंट्रीज की बात करूं तो they are also highly urbanised. कुछ सिटीज इनके भी एग्जाम्पल दे सकते हैं हम, लंदन, पेरिस, बर्लिन, मैड्रिड, ये जो हैं आपके एरियाज ये हाईली बेसिकली पॉपुलेटेड एरियाज हैं, बहुत सारी पॉपुलेशन जो है यहाँ पे रह रही है। और इसकी वजह से क्या होता है आपके पास, these cities are facing challenges related to housing, infrastructure development, services due to dense population, transportation, और ये सब में प्रॉब्लम आती है और इन सिटीज में भी आ रही है, इनमें भी आ रही है। फिर क्या है, economic implication of demographic changes. जहां जापान की बात की जाती है तो एजिंग पॉपुलेशन है, लो फर्टिलिटी जापान के अंदर देखने को मिलती है, इससे इकोनॉमिक जो इम्प्लीकेशंस हैं वो काफी स्ट्रॉन्ग है, जैसे कि लेबर फोर्स श्रिंक हो रहा है, ठीक है, लेबर फोर्स इज श्रिंकिंग। इसके अलावा जो है आपका पेंशन सिस्टम, भाई ऑब्वियस सी बात है गवर्नमेंट जो वेलफेयरिज्म कर रही है, वेलफेयर के ऊपर प्रेशर जो है वो भी बढ़ता जा रहा है आपका। हेल्थ केयर कॉस्ट जो है वो भी लगातार बढ़ती जा रही है, एक्सपोनेंशियली राइज हो रही है। Same scenario in the western European countries. Even मैं बोलूंगा ग्रीस फिर से एग्जाम्पल में आता हूँ, ग्रीस एक ऐसी कंट्री है अगर यूरोपियन यूनियन का पार्ट ना होती तो इन वेलफेयर पे प्रेशर पड़ने की वजह से Greece as a country fail हो जाता। इन वेलफेयर जो स्कीम्स हैं उनकी इतनी ज्यादा चल रही थी और इतनी ज्यादा पॉपुलेशन उनके ऊपर डिपेंडेंट हो गई कि ग्रीस अगर यूरोपियन यूनियन का पार्ट ना होता, यूरोपियन यूनियन उसको सपोर्ट ना करती, तो Greece as a nation fail हो चुका होता। तो दैट्स अ क्रिटिकल सिचुएशन जो जापान के अंदर भी है और आपके यूरोपियन कंट्रीज में भी है। और क्या है प्रॉब्लम और क्या सिमिलरिटीज हैं? Immigration as a response to the demographic challenge. Japan जो है has traditionally been homogeneous society, strict immigration policies थी उनकी, बट अभी क्या हो रहा है, क्योंकि उनकी पॉपुलेशन डिक्लाइन हो रही है तो इसलिए उन्होंने क्या किया, अपनी इमिग्रेशन पॉलिसीज को इजी बनाया कि लोगों को इनवाइट करो, come here, work here. That was the culture that was promoted in Japan and the same situation is in the western European country. हालांकि एक चीज यहाँ पे देखने को मिलती है कि भाई जो जापानीज हैं और जो वेस्टर्न कंट्री जैसे नॉर्वे जैसी कंट्री है, स्वीडन जैसी कंट्रीज हैं, ये कंट्रीज तो पॉपुलेशन को क्या कर रही हैं, इनवाइट कर रही हैं। हालांकि एक इंपॉर्टेंट चीज है, एक कॉन्ट्रास्ट यहाँ देखने को मिला, जापान ने ये चीज बहुत लेट स्टार्ट की है। यूरोपियन कंट्रीज को समझ आ गया था कि यहाँ पे पॉपुलेशन नहीं बढ़ रही है, ideally we should invite, we should ease the immigration policies ताकि लोग यहाँ से जा सकें, आ सकें। फिर हेल्थ केयर सिस्टम पे स्ट्रेन की बात करते हैं जापान में, क्योंकि एजिंग पॉपुलेशन है, ठीक है, it led to increase in the demand of health care services. इसकी वजह से हेल्थ केयर पर काफी बड़े स्ट्रेन जो है देखने को मिलते हैं। अब स्ट्रेन की वजह से प्रॉब्लम ये आती है कि क्वालिटी को मैनेज करना काफी चैलेंजिंग होता है। Managing the quality is a problematic condition. वही सिनेरियो आपका यहाँ पे देखने को मिलता है। यूके, फ्रांस जैसी कंट्रीज के अंदर हेल्थ केयर कॉस्ट जो है एक्सपोनेंशियली राइज कर रही है। कोविड के टाइम पे इन डेवलप्ड नेशन की सिचुएशन काफी खराब हो गई थी क्योंकि everyone was aged. Covid attack से everyone was suffering, everyone needs the hospital support, और उसके लिए इतने सारे बेड्स लाए कहाँ से, इसलिए इन नेशंस की प्रॉब्लम काफी क्रिटिकल थी और ये सिमिलैरिटीज भी।
तो ये सिमिलरिटी से आपको क्या हुआ, देखो ये बहुत ही डाइवर्स सिमिलरिटी थी। इस टाइप की सिमिलरिटी अगर आप लिखते हो तो आपको बहुत अच्छे मार्क्स आते हैं। मैंने आपको दो क्वेश्चन पहले दिए हुए हैं, वो क्वेश्चंस आपको लिखने हैं और फिर आप जब लिख लोगे उसको तो you will go to the edumind dot A I. ये आर्टिफिशियल इंटेलिजेंट आपकी प्लेटफॉर्म है जो बहुत सारे टॉपर्स के आंसर्स अंडरस्टैंड करके फिर आपके आंसर को एनालाइज करता है और आपको मार्क्स देता है। मार्क्स ही नहीं, ये आपको मॉडल आंसर भी देता है, आपको सजेशंस भी बताता है कि ये आप कर सकते हो। तो definitely write your answer, get it checked and improve it continuously. मुझसे जुड़ने के लिए आप Kapil Bhardwaj for you Telegram channel join कर सकते हैं और you can join the Insta handle as well. Thank you very much, best wishes, take care.